तो फ्रेंड हाज इस वीडियो में हम आपको एक एप्लिकेशन के बारे में बताने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है अगर आप एक पाइप्टर हो और अपको काम करते हो तो चलिए देखते हैं आपको बताते हैं कि कौन सा है वाप्लिकेशन तो देखिये यहां पे पहले बात यहां पे यहां पे पहला दिया हुआ है पाइपिंग कल्कुलेटर ठीक है तो इस पे क्लिक करेंगे तो देखें यहां पे पाइपिंग spacing calculator है मतलब pipe का जो space होता है वो यहाँ पर calculate करने के लिए दिया है उसके बाद यहाँ पर खुद देख सकते हैं ठीक है यहाँ पर जो important जो है वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूं तो देखिए के elbow center calculation तो जैसे इस पर click करेंगे तो देखिए यहाँ पर सबसे का निकालना चाहता हूं तो वन इंच यहाँ पर select किया और यहाँ पर elbow का degree डालना है आपको मालेज़े यहाँ पर मैं 90 degree का निकालना चाहता हूं तो 90 degree पर उसके बाद यहाँ पर from 90 degree long radius elbow इस पर रहने देना और यहाँ पर find पर click करना है तो देखिए यहाँ पर answer बता दिया 30.0 mm ठीक है मतलब कि एक इंच जो elbow होता है उसका elbow center 38 mm होता है ठीक है मतलब कि आपके काम को यह आसान कर देगा आपको अगर calculate करने में जहनजट होता है तो आप यहाँ से कर सकते हैं वैसे मैंने इसके उपर पहले वीडियो बनाया हुआ है इसका मैंने पूरा theory जो है आपको बताया हुआ हुआ है वीडियो में तो आप चाहाए तो जाक क्लिक कर दीजिट में अगर आपको commerce है तो कैसे काटना है टो यहां पर उसके बारे में मतलब दिया हुआ है तो यहाँ पर सबसे पहले हुआ है कि अल्बों का साइज अबको से लट करना है और फिर यहाँ पे degree आपको select करना है ठीक है, तो यहाँ पे 90 degree से मैं cutting करूँगा उसको तो यहाँ पे 90 degree select कर दिया और उसके बाद, और यहाँ पे कितनग degree का हमें cutting करना है तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ 45 degree और उसके बाद from 90 degree long radius elbow यह ही सेलेट रहने देता हूं यहाँ पर क्लिक करता हूं तो देखें यहाँ पर पूरा जो कटिंग का प्लान यहाँ पर दिखा रहा है तो आप चाहे तो देख सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में मिल जाएगा इसी तरीके से यहाँ पर और भी बहुत सारा कुछ दिया हुए देखिए rolling offset calculator piping में जो rolling होता है उसके बारे में भी दिया हुआ है और इसी तरीके से यहाँ पर pipe paint quantity estimator और ठीक है उसके बाद देखिए यहाँ पर एक फिटर calculator भी दिया हुआ है तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका calculator open हो जाएगा यहाँ से आप calculator यूज़ कर सकते हैं तो फ्रेंड्स इस एप को अगर आपको